आजकर हर बच्चे का अपना एक काटून कारेक्टर होता है और वो अपने बड़े पर वैसे ही केक बनवाना चाहते हैं तो बस मेरा केक बेक हो गया बहुत अच्छा बहुत स्पॉंजी बेक हुआ है इसको तीन लेयर में कट कर लिया है और मैंने आज पतीले में केक बेक किया है क्योंकि मेरा आवन फिर से खराब हो चुका है तो पतीले में बहुत अच्छे से केक बेक हो जाता है फिर मैंने बोड लिया अपने केक के हिसाब से और बोड पर क्रीम लगाया है पहली लेयर रखी है और क्रीम में मैं चॉकलेट गनाश मिक्स कर रही हूं ताके मैं चॉकलेट क्रीम रेडी कर सकूं और गनाश को अच्छे से क्रीम में मिक्स कर लेना है तो इसी तरह से चॉकलेट क्रीम रडी हो जाती है इसको मैंने पाईपन बैंक में भर लिया है और बस अब इसकी आइसिंग शुरू करेंगे केक की तो चीनी पानी का मिक्षर रेडी किया है मैंने और उससे केक की अच्छी तरह से सोकिंग कर ली है उसके बाद मैंने क्रीम लगाया इसके उपर और इसके बाद मैं लगाऊंगी गनाश चौको चिप सब कुछ डालना है अच्छे से क्योंकि सारा केक में टेस्ट जो है इसी सब चीज से आएगा और डिकोरेशन बहुत ही जादा अच्छी है प्यारी है तो वीडियो को पूरी जरूर देखिएगा बीच में स्किप मत कीजिएगा देर सारा गनाश डालना है ताकि अच्छा चौकलेट टेस्ट हो वी टेस्ट अच्छा होगा तभी लोग को पसंद आएगा आपका केक उसके बाद हम इसके ऊपर चौको चिप डालेंगे इससे क्रंच आ जाता है चौकलेट का तो अच्छा लगता है अब सारी लेयर को इसी तरह से हम सेट कर लेंगे यह मेरी तीनों लेयर सेट हो गई है उसके बाद थोड़ी सी क्रीम से हम इसकी क्रम कोटिंग कर लेंगे है और करम कोटिंग अच्छेत से करना है ता कि प्रॉप इस तरह से हमें कलर दाई देना है तो अगर सही से क्रम कोटिंग नहीं हुई भी राहेगी तो इसके बाद आपकी अच्छ आप apologize को तो क्रम कोटिंग बहुत से करना होता है तो अच्छे से क्रीम लगा के इसकी क्रम कोटिंग कर लीजे पहले, यह चोटी चोटी सी टिप्स है जो फॉलो करने से हमारे केक में अच्छी फिनिशिंग आती है, नीट अन क्लीन केक बनता है और जितने अच्छी फिनिशिंग होगी उतना अच्छा आपका काम दिखेगा, क अच्छी फ्रॉस्टिंग होगी, अब मैंने क्रीम में मिलाया है येलो जेल कलर और इस तरह का येलो कलर मैंने रेडी किया है, पाइपिन बैंग में भरा है, अब इससे हम इसकी फाइनिल आइसिंग करेंगे, क्योंकि केक को हमें येलो बनाना है, तो येलो भी मतलब उतना तो कलर यूज नहीं कर सकती थी, तो इसके बाद मैंने इसको और थोड़ा सा डार्क शेड दिया है, तो वो कैसे दिया है, वो भी आगए आप देखिएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने पाइपिन बैक को ज्यादा कट नहीं किया है, क्योंकि मुझे ज्याद अगर दिया है केक को, अच्छे से क्रीम को बराबर कर लिया है, फिर साइड से, पहले हम क्रीम को समझ कर लेंगे, ताके जितना गैप है वो फिल हो जाए, उसके बाद हम इसको स्क्रेपर से क्लीन करेंगे, तो यह ओच्पी शीट वाला जो स्क्रेपर होता है, यह बहुत अ अगर जादा नहीं है तो एक दो बार इस तरह से हम इसको clean कर लेंगे और इसके बाद हम आगे का process करेंगे तो जब तक मेरा clean नहीं होगा केक और मुझे satisfaction नहीं होगा जब तक मैं इसको करती रहती हूं और जब perfect हो जाता मेरे हिसाब से तब फिर मैं आगे बढ़ती हूं तो य वो अपने pump में भर लिया है और इसके उपर spray कर रही हूं इससे एक shade dark हो जाएगा और ज़्यादा color भी नहीं लगेगा यह बहुत light होता है कोई taste खराब नहीं होता है इसका अब यह जैसा color मुझे चाहिए था उपर वाले surface पर मिल गया है एक को मैंने रग दिया थोज़दे फ्रिज में set होने के लिए और आगे का जो fondant work है वो मैं कर रही हूं तो मुझे red color के fondant से दो circle निकालना था तो वो निकाल लिया और ऐसा ही जो जो चीज चाहिए मैं बना लूँगी यह Pikachu वाला की एक बन रहा है तो Pikachu का गाल होता है red color का eyes होती है black तो जो जो चीज मुझे च बना लिया है आप देखते चाहिए कि कैसे बना रही हूं मैं और इसी black fondant से मैंने यह मोश भी बना लिया है नाक बना लिया है triangle कट करके अब इस तरह से place करना है पहले गाल मैंने लगा दिया है red color का गाल होता है ना पीकचू का वही उसके अब मैं इसके कान को बना रही हू पहले मैंने बनाए नहीं था मैं सोचा पहले बना लूँगी तो थोड़ा सा वो set हो जाएगा अब scissor से मैं यहां पर scissor का इस्तमाल कर रही हूं कान का shape देने के लिए क्योंकि हम एक तरह का कि हमेशा हम नहीं बनाते हैं यह सब जो जितना cartoon character वाला होता है वो कभी-कभी ह बनाने को मिलता है और हमेशा कुछ नया ही होता है तो repeat तो होता नहीं है बहुत कम repeat होता है तो जब भी हम बनाते हैं वो एक नई चीज होती हमारे लिए तो फिर देखना पड़ता है अच्छे से देख के बनाना पड़ता है फिर black color के fondant से कान के ऊपर आधा black और आधा yellow होत कान तो इस तरह से मैंने इसको सेट किया है दूसरा कान भी इसी तरह से मैं देख रही हूं कि बराबर है या नहीं तो इसके size को रख करके मैं cut कर रहूंगे और इसको set करने क्लिक एक ते उपर मैंने इसमें ice cream stick लगाई है अब ये दोनों कान मेरा ready हो गया है अब ice के लिए जो मैंने cut किया था वो थोड़ा छोटा लगा तो मैंने उसको roll करके थोड़ा बड़ा कर लिया है और दोनों आख लगा दिया है मैंने अब ये जो नाक है या मू है जो भी है वो लगा दिया है अब ये मूच जैसा जो होता है उसका वो set कर देना जैसा picture भेजा था जिनका cake था वो उन्होंने picture send किया था उसके हिसाब से मैं इसको बना रही हूं अब यहां पर मैंने दोनों कान लगा दिया है तो Pikachu मेरा ready हो गया अब बस eyes में जो white portion होता वोल बनाना है तो वो मैं बना रही हूं चोटे वाले nozzle से cut कर लिया इसको और थोड़ा सा पानी लगा करके fondant में मैंने यहां पर stick कर दिया और सबसे आखिर में मैंने इस पर एक बर्डे का टॉपर लगा दिया यहां पर और बस ready हो गया तो यह Pikachu केक की decoration design आपको कैसी लगी आप कमेंट में बताईएगा और वीडियो मेरी अच्छी लगी होगी तो इसको like कर दिजेगा फ्रेंड और फ्रैमिली में share भी कर दिजेगा जिनको baking में interest है जो की एक बनाना पसंद करते हैं और अगर चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से जाके कर दिजेगा बेल आइकन भी प्रेस कर दिजेगा notification के लिए तो चलिए कल फिर मिलेंगे हम इसी तरह की कोई अच्प्यारी से डेकॉरेशन के साथ अब तक अपना पुरपरा ख्याल रखिए दौा में याद रखिए अल्ला आफिज